नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का फिर से एक बार एक नई वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम लोग वीकली टेस्ट 27 जुलाई 2024 का जो सामाजिक विज्ञान का आज आप लोग का वीकली टेस्ट हुआ है उसका हम लोग Answer Key इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, साथ में आप लोग मिला लीजिएगा कितना आपका आंसर सही हुआ है, कितना गलत हुआ है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और अपने दोस्तों के बीच वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर ये Question Paper जो है सामाजिक विज्ञान का है क्लास टेंथ के लिए, और इसमें आप लोग को नब्बे मिनट का समय दिया गया था और इसमें आप लोग को चालीस नंबर मिलने वाले थे, ठीक है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, क्या क्वेश्चन है, क्या उसका सही उत्तर होगा, ठीक है। यहाँ पर निर्देश दिए गए हैं, यहाँ देखिएगा अभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सभी का हम लोग आंसर इस वीडियो में देखने वाले हैं। और इस वीडियो को, इस PDF का अगर आप लोग डाउनलोड करना चाहें तो डाउनलोड भी कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा वहाँ का, ठीक है। डाउनलोड वहाँ जाकर सारे वीकली टेस्ट जो भी हुए हैं आप लोगों के पिछले वीकली टेस्ट का आप लोग Question Paper डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन है, प्रथम पृथ्वी सम्मेलन का आयोजन कब किया गया था? तो प्रथम पृथ्वी सम्मेलन का आयोजन कब किया गया था? उन्नीस सौ बिरानवे में। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा। दो नंबर क्वेश्चन है, संसाधन के अंधाधुंध दोहन से किस प्रकार की वैश्विक पारिस्थितिक संकट पैदा हो गया है? तो संसाधन का अंधाधुंध दोहन से किस प्रकार के संकट पैदा हो गया है? भूमंडलीय तापन, ओजोन परत अपक्षय, पर्यावरण प्रदूषण और इनमें से सभी। तो यहाँ पर हमारा इनमें से सभी सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि तीनों प्रकार के संकट पैदा हो गया है, ठीक है। तो इनमें से सही ऑप्शन आप डी सही करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, नवीकरणीय ऊर्जा संसाधन निम्न में से कौन है? नवीकरणीय संसाधन क्या होता है और नवीकरणीय संसाधन क्या होता है आपको पता है। नवीकरणीय संसाधन जिसको हम लोग पुनः प्राप्त कर सकते हैं और अनवीकरणीय संसाधन जिसको हम लोग पुनः प्राप्त नहीं कर सकते या बहुत समय के बाद हम लोग उसको प्राप्त कर पाते हैं। जैसे कोयला और पेट्रोल, ये सब क्या है? अनवीकरणीय संसाधन है। तो इनमें से सभी वाला ये तो ऑप्शन होगा ही नहीं, तो बचा कौन सा? पवन ऊर्जा। ऑप्शन बी आपका सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा। चार नंबर क्वेश्चन, निम्न में से किस मृदा को काली कपास मृदा कहा जाता है? तो काली कपास मृदा किसको कहा जाता है? काली मृदा को कहा जाता है। ऑप्शन बी आपका यहाँ पर ही सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा। पाँच नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बिरानवे सॉरी उन्नीस सौ बावन द्वारा, राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन द्वारा निर्धारित वनों के अंतर्गत कितना प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र वांछित है? तो कितना प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र वांछित है? तैंतीस प्रतिशत, तैंतीस प्रतिशत। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते अगला क्वेश्चन देखिएगा।
छः नंबर क्वेश्चन है, श्रीलंका स्वतंत्र राष्ट्र कब बना? श्रीलंका स्वतंत्र राष्ट्र कब बना था? 1948 में बना था। ऑप्शन बी आपका यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सत्ता के साझेदारी के किस रूप को नियंत्रण और संतुलन की व्यवस्था कहते हैं? तो नियंत्रण और संतुलन की व्यवस्था किसको कहते हैं? ऊर्ध्वाधर वितरण को। ऑप्शन बी आपका यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ देखिएगा आठ नंबर क्वेश्चन, बेल्जियम की राजधानी कौन सा है? बेल्जियम का राजधानी कौन सा है? यूरोप, श्रीलंका, ऑस्ट्रेलिया या ब्रुसेल्स? चलिए इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताइएगा आठ नंबर का सही जवाब क्या होगा, क्योंकि आठ नंबर का सभी अधिकतर लोग सही जवाब क्या होंगे। भूगोल का चैप्टर वन है और वहाँ पर पहला ही छोटा सा पैराग्राफ में इसका आंसर दिया हुआ है, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर आप लोग बताइएगा, और जिनको नहीं पता होगा वो लोग एक बार कमेंट बॉक्स चेक कर लेंगे, वहाँ पर कोई ना कोई इसका आंसर बता दिया होगा, ठीक है। और नहीं बताएगा कोई तो हम बता देंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेडरिक लोरियू कौन था? फ्रेडरिक लोरियू कौन था? तो ये एक फ्रांसीसी कलाकार था। ऑप्शन ए आपका यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फ्रांसीसी क्रांति कब हुई थी? तो फ्रांसीसी क्रांति जो थी वो सत्रह सौ नवासी में हुई थी, सत्रह सौ नवासी, ठीक है। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पर ही सही जवाब हो जाएगा। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं, यहाँ देखिए वेरी शॉर्ट क्वेश्चन है, जीवाश्म ईंधन क्या है, उदाहरण दे, सरकार के अंग कौन कौन से हैं। चलिए इसका भी हम लोग आंसर अभी देखेंगे, पहले क्वेश्चन आप लोग को दिखा देते फिर उसका आंसर की तरफ ले चलेंगे। श्रीलंका में कितने जातीय समूह रहते हैं, उनमें से मुख्य जातीय समूह के नाम लिखें। सतत पोषणीय विकास किसे कहते हैं? यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय का क्या कारण था? जलोढ़ मृदा का निर्माण कैसे होता है, इसकी विशेषताएं को लिखें। चलिए इसका अब हम लोग आंसर देख लेते हैं। तो यहाँ पर आंसर की है, यहाँ पर पहला क्वेश्चन हमारे पास, जीवाश्म ईंधन क्या है, उदाहरण दें। तो जीवाश्म ईंधन क्या है? पेड़ पौधों और जानवरों के अवशेषों के पृथ्वी के अंदर लाखों वर्ष तक ऑक्सीजन के अनुपस्थिति में दबे रहने पर जो ईंधन बनते हैं उन्हें हम लोग जीवाश्म ईंधन कहते हैं। उदाहरण जैसे कोयला एवं पेट्रोलियम, इसको हम लोग अनवीकरणीय संसाधन भी कहते हैं, ठीक है, अनवीकरणीय ऊर्जा भी कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। सरकार के अंग कौन कौन से हैं? तो सरकार के प्रमुख तीन अंग हैं, जैसे कि व्यवसाय, व्यवस्थापिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, ठीक है। ये आपका आंसर हो जाएगा, इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा, विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, ओके। तीन नंबर क्वेश्चन देखिएगा, श्रीलंका में कितने जातीय समूह रहते हैं, उनमें से मुख्य जातीय समूह के नाम लिखें। तो श्रीलंकाई समाज में तीन प्रमुख जातीय समूह मौजूद है, जैसे सिंहली, श्रीलंकाई तमिल और भारतीय तमिल, ठीक है। ये इसका उत्तर हो जाएगा, इसको आप लोग अभी याद कर लीजिए, ये आपका उत्तर हो जाता है, ओके। चार नंबर क्वेश्चन देखिएगा, सतत पोषणीय विकास किसे कहते हैं? सतत पोषणीय विकास किसे कहते हैं? संसाधनों का उपयोग करने की आवश्यकता और भविष्य के लिए उनके संरक्षण में संतुलन बनाए रखना सतत पोषणीय विकास कहलाता है। ये इसका उत्तर हो जाता है, ठीक है। और आप लोग को कुछ PDF हम आप लोग को ग्रुप में भी सेंड कर दिए थे टेस्ट से पहले, तो जो लोग देखे होंगे वो लोग, मतलब सभी लोग जो लोग ग्रुप में नहीं है ग्रुप में ज्वाइन हो जाइएगा, व्हाट्सएप ग्रुप में या टेलीग्राम ग्रुप में या व्हाट्सएप चैनल में, ठीक है।
पाँच नंबर क्वेश्चन देखिएगा, यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय का क्या कारण था? यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय का क्या कारण था? यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय का निम्नलिखित कारण थे। यूरोप में फ्रांसीसी क्रांति तथा नेपोलियन की विजय शक्ति से राष्ट्रवादी भावनाओं का उदय हुआ, ठीक है। नेपोलियन ने अपने द्वारा विजय प्राप्त राज्यों में राष्ट्रवाद की भावना को जागने दिया, ठीक है, राष्ट्र के प्रति जागरूक, ठीक है। अब आगे देखिए, शिक्षित माध्यम वर्ग जैसे शिक्षक, व्यापारी आदि के उदय से राष्ट्रवादी भावनाओं का विकास हुआ। ऐसे वर्ग क्रांतियों में महत्वपूर्ण भूमिका अदा किया था, ठीक है। ये इसका उत्तर हो जाता है, ठीक है। इसको आप लोग नोट कर लीजिए क्योंकि ये सब क्वेश्चंस आप लोग का फाइनल एग्जाम 2025 में जो होने वाला है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। जैसे आपको नोट कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ देखिएगा छः नंबर क्वेश्चन, जलोढ़ मृदा का निर्माण कैसे होता है? जलोढ़ मृदा का निर्माण कैसे होता है, इसकी विशेषताएं को लिखिए। तो नदियों नदियों द्वारा बहाकर लाई गई मिट्टी के जमा होने से जलोढ़ मृदा का निर्माण होता है, ठीक है। जलोढ़ मृदा की निम्नलिखित विशेषता है, जैसे जलोढ़ मृदा बहुत उपजाऊ होती है, अधिकतर जलोढ़ मृदाएं पोटास, फास्फोरस और चूना युक्त होती है, ठीक है। और अधिक उपजाऊ होने के कारण जलोढ़ मृदा वाले क्षेत्रों में गहन कृषि की जाती है। ये इसका उत्तर हो जाता। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग सामाजिक विज्ञान का टोटल क्वेश्चंस और सारे आंसर देखे हैं, वीकली टेस्ट जो आप लोग का आज हुआ है उसका। अपने दोस्तों के बीच इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और कमेंट करके ये जरूर बताइएगा आज का आपका टेस्ट कैसा गया है, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। Thank you. जय हिंद, जय भारत।